आइए आज हम स्टडी करेंगे भौतिक विज्ञान का चौथा अध्याय, जिसका नाम है समतल में गति। अगर इंग्लिश में देखा जाए तो इसको बोलेंगे MOTION IN A PLANE। तो प्लेन का अर्थ आप लोग समझ ही रहे होंगे कि प्लेन का मतलब होता है कि जिसमें ऊपर नीचे कहीं ऊंचा कहीं खाली ना हो और एक सतह हो। <clears throat> तो कहने का मतलब ये हो गया कि जैसे मैं जो पढ़ा रहा हूं इसका जो ये पेज है, यह पेज एक प्लेन है और इस प्लेन में अगर देखा जाए तो दो विमाएं हैं, एक तो ये लंबाई हो गई और दूसरी चौड़ाई हो गई। तो लंबाई बड़ी होगी चौड़ाई की तुलना में, चौड़ाई का माप कुछ कम होगा, लंबाई का माप कुछ ज्यादा होगा। तो समतल का मतलब ये है कि जिसमें दो विमा हो, एक लंबाई हो जाएगी एक चौड़ाई हो जाएगी। तो दो विमीय तल जो होगा उसी को हम समतल कहेंगे। तो अभी इसके पहले हमने एक विमीय गति पढ़ी थी, उसमें हमने पढ़ा था कि एक सरल रेखा जैसे है, एक सरल रेखा सीधी रेखा, तो उसमें एक ही विमा है, सिर्फ लंबाई है, चौड़ाई नहीं। इसमें अब देखिए दो आ गई। इसके बाद अगला जो अध्याय होगा उस अध्याय में तीन विमाएं होंगी, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई भी आ जाएगी। तो समतल का मतलब जिसमें दो विमाएं हों, लंबाई और चौड़ाई। तो अब जो इस चैप्टर में हम अध्ययन करेंगे उसमें लंबाई और चौड़ाई के अलावा कुछ भी नहीं होगा। तो इसको देखते हैं अध्याय चार, समतल में गति। तो सबसे पहले भूमिका <clears throat> यानी इंट्रोडक्शन। तो कह रहा है पिछले अध्याय में हमने स्थिति, विस्थापन, वेग तथा त्वरण की धारणाओं को विकसित किया था। स्थिति का मतलब पोजीशन, विस्थापन का मतलब डिस्प्लेसमेंट, वेग का मतलब वेलोसिटी, त्वरण का मतलब एसिलरेशन। इनको विस्तार से हमने पहले चैप्टर में आपको बता दिया है कि धारणाओं को विकसित किया था जिनकी किसी वस्तु की सरल रेखीय गति का वर्णन करने के लिए आवश्यकता पड़ती है। किसी भी वस्तु की अगर सरल रेखा की गति की बात करें कि वस्तु सरल रेखा में गति कर रही है तो पोजीशन, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एसिलरेशन, इन सब की जरूरत हमको पड़ती है, क्योंकि एक विमीय गति में मात्र दो ही दिशाएं संभव हैं। दो दिशाएं कौन-कौन सी? एक तो या तो सरल रेखा है, मान लीजिए कोई सरल रेखा है तो इसमें वस्तु या तो आगे चल सकती है या पीछे चल सकती है। तो अगर आगे को इधर को पश्चिम माने, इधर को पूरब, तो या तो पूरब में चलेगी या पश्चिम में चलेगी। तो दो ही दिशाएं इसमें संभव हैं।
तो इसको अंडरलाइन कर लीजिए कि एक विमीय गति में मात्र दो ही दिशाएँ संभव हैं, इसलिए इन राशियों के दिशात्मक पक्ष को प्लस और माइनस चिन्हों से व्यक्त कर सकते हैं। तो इसलिए हम लोग जब पढ़ते थे तो उसमें जिधर को वस्तु गति करती थी उसको धनात्मक चिन्ह से और उल्टा दिशा को ऋणात्मक चिन्ह से व्यक्त करते थे। परंतु जब हम वस्तुओं की गति का द्विविमीय यानी एक समतल या त्रिविमीय मतलब दिक स्थान यानी खाली स्थान पर वर्णन करना चाहते हैं, तब हमें उपयुक्त भौतिक राशियों का अध्ययन करने के लिए सदिशों की आवश्यकता पड़ती है। तो दिक स्थान मतलब खाली जगह, जैसे पृथ्वी को छोड़ दिया जाए तो आसमान पूरा खाली है, तो उसमें किसी भी तरफ हम लोग जा सकते हैं, यानी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, गहराई, किसी भी तरफ जा सकते हैं। तो इसीलिए दिक स्थान कहा है त्रिविमीय गति को, यानी थ्री डायमेंशनल को। तो इसको ध्यान देना है कि जब हम तीन दिशाओं में गति करेंगे, अब दो दिशाएँ थी, जब सरल रेखा में तो एक को प्लस मान लेते थे, एक को माइनस मान लेते थे, लेकिन अब अगर तीन दिशाएँ हो जाएँगी तो तीन दिशाओं में हम कैसे व्यक्त करेंगे कि किस दिशा में हम गति कर रहे हैं, तो भौतिक राशियों के अध्ययन के लिए सदिशों की आवश्यकता पड़ती है। सदिश का मतलब अंग्रेजी में वेक्टर होता है, तो सदिशों की आवश्यकता पड़ती है। अब सदिश क्या होते हैं अभी हम विस्तार से पढ़ते हैं। <clears throat> अतएव सर्वप्रथम हम सदिशों की भाषा अर्थात सदिशों के गुणों एवं उन्हें उपयोग में लाने के लिए लाने की विधियों को सीखेंगे, ठीक ना। तो अब चूंकि सदिशों की आवश्यकता पड़ेगी एक प्लेन में गति के लिए, एक समतल में गति के लिए, या इसके आगे वाले चैप्टर में त्रिविमीय गति, थ्री डायमेंशनल गति, यानी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, कहीं भी गति के लिए सदिशों की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसलिए हमें सबसे पहले सदिशों को पढ़ना है। तो अब सबसे पहले देखिए कह रहा है सदिश क्या है, सदिशों को कैसे जोड़ा, घटाया या गुणा किया जाता है। सदिशों को किसी वास्तविक संख्या से गुणा करने करें तो हमें क्या परिणाम मिलेगा, यह सब हम इसलिए सीखेंगे जिससे किसी समतल में वस्तु के वेग एवं त्वरण को परिभाषित करने के लिए हम सदिशों का उपयोग कर सकें। इसके बाद हम किसी समतल में वस्तु की गति पर परिचर्चा करेंगे। किसी समतल में गति के सरल उदाहरण के रूप में हम एक समान त्वरित गति का अध्ययन करेंगे तथा एक प्रक्षेप की गति के विषय में विस्तार से पढ़ेंगे। अब देखें यहाँ पर एक समतल में गति, एक समान गति तो पीछे पढ़ चुके हैं, लेकिन प्रक्षेप गति आप नहीं समझ रहे हैं। तो प्रक्षेप गति का मतलब होता है प्रोजेक्टाइल मोशन। प्रोजेक्टाइल मोशन का मतलब होता है कि मान लीजिए ये धरती का सतह है, यहाँ पर कोई बच्चा खड़ा है और यहाँ से कोई पत्थर फेंकता है, एकदम सीधा ऊपर की ओर नहीं, 90 डिग्री के अलावा किसी भी कोण पर फेंकता है, तो किसी भी कोण का मतलब इस समतल के ऊपर जितने भी 90 मतलब 0 से 90 डिग्री के कोण पर, तो मान लीजिए कोई पत्थर फेंक दिया तो वो इस तरह से ऐसे चलते चलते इस तरह पृथ्वी में गिर जाएगा। तो ये जो पथ है उस पत्थर के गिरने का, इसे ही प्रक्षेप्य पाथ, प्रक्षेप्य पथ, प्रोजेक्टाइल पाथ कहते हैं। और इस पथ में जो ये पत्थर गति कर रहा है इसको प्रोजेक्टाइल मोशन या प्रक्षेप्य गति कहते हैं। तो इसको हम प्रक्षेप्य गति कहेंगे और अगले चैप्टर में हम इसको विस्तार से पढ़ेंगे। तो जब पढ़ेंगे तब इसको अच्छे से समझेंगे। वृत्तीय गति से हम भली भांति परिचित हैं, जिसका हमारे दैनिक जीवन में विशेष महत्व है। अब देखिए वृत्तीय गति आ गई, तो वृत्तीय गति का मतलब है कि मान लीजिए वृत्त है, वृत्त का मतलब किसी जो है समतल पर या एक मान लीजिए पेज है, इसमें इस प्रकार से खींचा जाए कि एक बिंदु से चले और खींच करके गोलाकार उसी बिंदु पर फिर आ जाए। गोला और वृत्त में अंतर है, इस बात को ध्यान दीजिए। <clears throat> ये हमारा वृत्त है और गोला हमारा जैसे गेंद है, गेंद हमारा गोला है। गोला में तीन डायमेंशन होती हैं, तीन विमाएं होती हैं, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, जबकि वृत्त में केवल दो विमाएं होती हैं, लंबाई और चौड़ाई। तो ये घेरा ही है। वृत्त को अंग्रेजी में सर्किल कहते हैं, जबकि गोला को अंग्रेजी में स्फीयर कहते हैं। इन बातों को विस्तार से समझिए और अच्छे से समझिए कि वृत्त और गोला में हम लोगों को गलती नहीं करना है। एक समान वृत्तीय गति की कुछ विस्तार से चर्चा करेंगे और एक समान वृत्तीय गति को भी यहाँ पर हम चर्चा करेंगे। तो अब आगे देखते हैं, हम इस अध्याय में जिन समीकरणों को प्राप्त करेंगे उन्हें आसानी से त्रिविमीय गति के लिए विस्तारित किया जा सकता है। तो इस चैप्टर में हम जिन समीकरणों के बारे में या जो फार्मूला हमारे मिलेंगे उन फार्मूला के माध्यम से हम लोग थ्री डायमेंशनल मोशन यानी त्रिविमीय गति, यानी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों में गति हो रही हो तो उसका भी अच्छे से अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हमारा आ जाता है अदिश और सदिश। तो अदिश क्या है और सदिश क्या है? सदिश को हम लोग अंग्रेजी में वेक्टर कहते हैं।
सदिश को अंग्रेजी में हम लोग वेक्टर कहते हैं। यहाँ पर देखिए वेक्टर लिखा हुआ है। और अदिश को हम अंग्रेजी में स्केलर कहते हैं। तो अदिश और सदिश यानी स्केलर्स एंड वेक्टर्स के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। तो देखिए, मोटी मोटी भाषा समझी जाए, अगर कुछ भी ना ज्ञान हो, मोटी मोटी भाषा समझी जाए तो इसके नाम में ही इसकी परिभाषा निहित है। सदिश का मतलब सा मतलब सहित, दिशा मतलब दिश मतलब दिशा, तो दिशा सहित मतलब जिसमें दिशा भी साथ में जुड़ी हो जिस परिभाषा में, उसको हम सदिश कहेंगे। जिस भौतिक राशि की परिभाषा में दिशा जुड़ी होगी उसे सदिश कहेंगे, जिस भौतिक राशि की परिभाषा में दिशा नहीं जुड़ी होगी उसे अदिश कहेंगे। तो अब नीचे पढ़ते हैं। हम भौतिक राशियों को अदिशों तथा सदिशों में वर्गीकृत करते हैं। दोनों में मूल अंतर यह है कि सदिश के साथ दिशा को संबद्ध करते हैं, वहीं अदिश के साथ ऐसा नहीं करते। तो बस यही एक लाइन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि सदिश के साथ दिशा संबद्ध करते हैं, अदिश के साथ दिशा संबद्ध नहीं करते। एक सदिश राशि वो राशि है जिसमें मात्र परिमाण होता है। एक अदिश राशि तो जाहिर सी बात है जब दिशा नहीं होगी तो केवल परिमाण यानी मैग्नीट्यूड होगी, केवल संख्या होगा। जैसे कह दिया जाए 10 मीटर, तो 10 मीटर हमारा अदिश राशि है, लेकिन 10 मीटर पूरब दिशा में, तो अब दिशा आ गई तो 10 मीटर पूरब दिशा में कहेंगे तो ये यही अब सदिश हो जाएगा। तो इसको समझते हैं। इसे केवल एक संख्या या उचित मात्रक द्वारा पूर्ण रूप से व्यक्त किया जा सकता है। तो जैसे 10 मीटर कह दिया तो 10 हमारा संख्या हो गई और मीटर हमारा मात्रक, तो अदिश राशि को संख्या और मात्रक द्वारा केवल व्यक्त कर सकते हैं। इसके उदाहरण हैं। अब जैसे उदाहरण के तौर पर हम कहें तो जैसे उदाहरण कर जैसे कह रहा है कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी, अब दो बिंदु हैं उनके बीच की दूरी 10 मीटर है। अब इसमें मीटर तो आ गया, मात्रक भी आ गया, 10 संख्या भी आ गई, लेकिन दिशा नहीं आई। किसी वस्तु की संगति यानी द्रव्यमान, द्रव्यमान 10 किलो आ गया, कोई बात नहीं। 10 किलो के बाद क्या है वो, सरसों है कि आलू है कि क्या, इसकी कोई व्याख्या नहीं, केवल 10 किलो मात्रक है और संख्या है, तो ये अदिश हो गया। किसी वस्तु का तापक्रम, अगर टेम्परेचर लिया जाए किसी वस्तु का तो टेम्परेचर मान लीजिए 10 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो 10 संख्या आ गई, सेंटीग्रेड मात्रक आ गया, दिशा कुछ भी नहीं है या किसी भी अन्य चीज की चर्चा नहीं की गई। तथा वो समय जिस पर कोई घटना घटती है, तथा वो समय यानी ताक्षणिक समय कोई घटना घटी, तो उसे भी हम अदिश कहेंगे। अदिशों के जोड़ में वही नियम लागू होते हैं जो सामान्य बीजगणित में, इसको ध्यान देना है कि अदिशों को अगर जोड़ा जाए तो जैसे सामान्य बीजगणित में का धन का कर देते हैं तो दो का हो जाता है, या दस धन दस कर देते हैं तो बीस हो जाता है। अदिश में कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है, यही नियम लागू होंगे और साधारण तौर से हम लोग उसको जोड़ या घटा सकते हैं। अदिशों अदिशों को हम ठीक वैसे ही जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, गुणा या भाग कर सकते हैं, जैसे कि हम सामान्य संख्याओं के साथ करते हैं। तो यहाँ तक अंडरलाइन कर लीजिए, अब आगे भी अंडरलाइन करना है, करते हैं तो यहाँ तक हो जाएगा। अब देखिए उदाहरण बता रहा है कि उदाहरण के लिए यदि किसी आयत की, अब यहाँ तक हो गया, अब इसके बाद उदाहरण देख। अब देखिए उदाहरण बता रहा है कि उदाहरण के लिए यदि किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः एक मीटर तथा 0.5 मीटर। अब देखिए आयत शब्द आ गया तो आयत किसे कहते हैं? एक आयत होता है, एक वर्ग होता है। तो आयत में लंबाई और चौड़ाई दो होती है, यानी लंबाई जो ज्यादा होती है, चौड़ाई जो कम होती है। तो लंबाई और चौड़ाई जिसमें दोनों होंगी उसे हम आयत बोलेंगे, और जिसमें लंबाई और चौड़ाई एक ही होगी, यानी लंबाई और चौड़ाई बराबर होंगी, तो उसको हम वर्ग बोलेंगे। तो आयत और वर्ग में पहले अंतर समझिए। तो कह रहा है उदाहरण के लिए यदि किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः एक मीटर तथा 0.5 मीटर है तो उसकी परिमाप चारों भुजाओं के योग, यानी लंबाई धन चौड़ाई धन लंबाई धन चौड़ाई, मतलब चारों भुजाओं की माप अगर उसका परिमाप देखा जाए तो परिमाप का मतलब परिधि का माप, ध्यान दीजिए, परिमाप का मतलब परिधि की माप। तो अगर हम उसको खींचेंगे तो चार परिधि होंगी, चार लंबाई और चौड़ाई मिला के चार होंगी। मान लीजिए ये कोई आयत है तो एक तो लंबाई ये हो गई, एक लंबाई ये, यानी दो लंबाई हो गई, एक चौड़ाई ये हो गई, एक चौड़ाई ये, तो दो चौड़ाई हो गई। तो दो बार देखो लंबाई को जोड़ा है, दो बार चौड़ाई को जोड़ा है, तो ये परिमाप होगा। तो इसको जोड़ दिया तो वन लंबाई चौड़ाई प्लस लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई प्लस लंबाई प्लस चौड़ाई सब हो गया। तो ये आ गया तीन मीटर। हर भुजा की लंबाई एक अदिश है तथा परिमाप भी एक अदिश है। तो ध्यान देना है कि जितनी भी लंबाई हमने जोड़ी है सब अदिश है, क्योंकि इनमें दिशा नहीं बताई गई, और जो परिमाप आ गया वो भी अदिश है क्योंकि इसमें भी दिशा नहीं है। हम एक दूसरे उदाहरण पर विचार करेंगे। यदि किसी एक दिन का अधिकतम एवं न्यूनतम तापक्रम क्रमशः छत्तीस दशमलव छह डिग्री सेंटीग्रेड तथा चौंतीस चौबीस दशमलव दो डिग्री सेंटीग्रेड है तो इन दोनों का अंतर ग्यारह दशमलव चार डिग्री सेंटीग्रेड होगा।
अब ये देखिए दूसरा उदाहरण बता रहा है कि मान लो टेम्परेचर सबसे ज़्यादा दिन भर का सबसे ज़्यादा टेम्परेचर पैंतीस दशमलव छः डिग्री सेंटीग्रेड है और सबसे कम तापमान चौबीस दशमलव दो डिग्री सेंटीग्रेड है। तो अगर हम इसको घटाएँगे तो ग्यारह दशमलव चार डिग्री सेंटीग्रेड आ जाएगा। तो इसमें भी देखिए संख्या है और मात्रक है और कुछ भी नहीं है, इसलिए ये भी अदिश राशि है। इसी प्रकार यदि एल्युमिनियम के किसी एक समान ठोस घन की भुजा 10 सेंटीमीटर है तो उसका द्रव्यमान 2.7 केजी है, तो उसका आयतन 10 की घाते माइनस तीन मीटर क्यूब एक अदिश होगा तथा घनत्व 2.7 point seven into ten power three K G पर मीटर क्यूब भी एक अदिश होगा। तो अब इसको देखते हैं कि घन है कोई, घन का मतलब जानते हैं, घन का मतलब एक ये हो गया, एक ये हो गया और इसको मिला दिया जाए, ये एक घन बन गया। जैसे माचिस देखते हैं या डिब्बा कोई देखेंगे चौकोर तो उसको घन कहेंगे। बस घन में अंतर यह है कि घन की चारों भुजाएँ बराबर होती हैं, ध्यान देना है। सारी भुजाएँ जितनी भी छह पृष्ठ हैं और जितनी भुजाएँ होंगी बारह जितनी भी होंगी तो सब जो है बराबर होंगी, ये ध्यान देना है। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है तो एक भुजा 10 सेंटीमीटर मतलब सारी भुजाएँ 10 सेंटीमीटर है। तो जाहिर सी बात है कि घन का जो आयतन होता है वो लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई होता है। तो 10 सेंटीमीटर गुणे 10 सेंटीमीटर गुणे 10 सेंटीमीटर, तो ये आ जाएगा हमारा 1000 सेंटीमीटर। तो 1000 को हम मीटर में बदलेंगे तो दस की घाते माइनस तीन मीटर हो जाएगा, मीटर क्यूब हो जाएगा। सेंटीमीटर सेंटीमीटर तीन बार आएगा तो सेंटीमीटर क्यूब होगा, उसको मीटर में बदलेंगे तो मीटर क्यूब हो जाएगा। अब इसी प्रकार कह रहा है अगर हम घनत्व की बात करें तो द्रव्यमान इतना है और आयतन इतना आ गया, और घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन होता है। तो घनत्व बराबर, घनत्व को डेंसिटी डी लिख दें, द्रव्यमान को एम लिख दें और आयतन को वी, क्योंकि डेंसिटी मास वॉल्यूम, मास का मतलब द्रव्यमान, वॉल्यूम का मतलब आयतन, डेंसिटी का मतलब घनत्व अंग्रेजी में। तो घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। तो द्रव्यमान हमारा 2.7 केजी है और आयतन हमारा 2.7 point seven into ten to power minus three है। ये गलत हो गया, आयतन हमारा ten to power minus three है, तो ये अब ऊपर चला जाएगा तो two point seven into ten to power three हो जाएगा। तो यही two point seven into ten to power three. अब इसका मात्रा केजी है, नीचे वाले का मीटर क्यूब है, तो ऊपर जाएगा तो केजी प्रति मीटर क्यूब या केजी मीटर की पावर माइनस थ्री हो जाएगा। तो जैसी बात है, इसमें भी संख्या है और मात्रक है, तो ये भी अदिश राशि हो जाएगी। अब आगे देखते हैं, एक अदिश राशि वो राशि है जिसमें परिमाण तथा दिशा दोनों होते हैं। सदिश राशि, सदिश राशि। अब देखिए, अभी तक हमने अदिश पढ़ा, अब सदिश की बात कर रहे हैं। तथा वो योग संबंधित त्रिभुज के नियम अथवा समानांतर चतुर्भुज के योग संबंधी नियम का पालन करती है। अब इसको ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसको हम उस तरह नहीं जोड़ घटा सकते हैं जैसे अदिश को जोड़ देते थे घटा देते थे, उस तरह यहाँ पर नहीं होगा। ये योग संबंधित त्रिभुज के या चतुर्भुज के नियम को पालन करेगा, ट्रायंगल या रेक्टेंगल के नियम को पालन करेगा। इस प्रकार एक सदिश को उसके परिमाण की संख्या तथा दिशा द्वारा व्यक्त करते हैं। तो इस प्रकार से हम ये समझ सकते हैं कि जो सदिश होता है तो उसकी परिमाण की जो संख्या होगी, यानी जो मैग्नीट्यूड होगा, उसकी जो संख्या होगी और दिशा दोनों की जरूरत पड़ेगी व्यक्त करने के लिए। कुछ भौतिक राशियां जिन, जिन्हें सदिश द्वारा व्यक्त करते हैं वे हैं विस्थापन, वेग, त्वरण तथा बल। तो कुछ भौतिक राशियां जो सदिश राशियां उनको यहाँ पर बता दे रहा है कि विस्थापन, वेग, त्वरण तथा बल। विस्थापन का मतलब डिस्प्लेसमेंट, वेग का मतलब वेलोसिटी, त्वरण का मतलब एक्सेलरेशन, बल का मतलब फोर्स। तो इनको हम लोग सदिश राशियां कहते हैं। सदिशों को व्यक्त करने के लिए इस पुस्तक में हम मोटे अक्षरों का प्रयोग करेंगे। इसको ध्यान देना, वो ये बता रहा है कि हम इस पुस्तक में जब सदिश को व्यक्त करेंगे तो मोटे अक्षर से व्यक्त करेंगे। जैसे कि वेग सदिश को व्यक्त करने के लिए वी चिन्ह का प्रयोग करते हैं। एक उदाहरण भी दिखा रहा है कि जैसे अगर हमें वेग व्यक्त करना होगा तो कैपिटल वी से इसको मोटे अक्षर से लिखेंगे ताकि पता चल जाए कि ये वेग है, चाल नहीं है। परंतु हाथ से लिखते समय क्योंकि मोटे अक्षरों का लिखना कोई संभव थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए एक, एक सदिश को अक्षर के ऊपर तीर लगाकर व्यक्त करते हैं, जैसे वी के ऊपर ये तीर लगा के वेक्टर बना दिया। तो इसको ध्यान देना है कि जब हम छपाई वाले अक्षर वाले लिखेंगे तो उसको मोटे अक्षर में लिखेंगे, और जब हम अपनी कॉपी में लिखेंगे तो मोटा लिखना चूंकि कठिन है तो लिखते समय उसके ऊपर तीर लगा देंगे। जैसे मान लीजिए वेलोसिटी को लिखना है तो इसके ऊपर ऐसे तीर लगा देंगे तो ये हमारा पता चलेगा कि वेक्टर है। तो इस प्रकार से हम लोग इसको लिखेंगे। इस प्रकार कैपिटल वी तथा वेक्टर वी दोनों ही वेग सदिश को व्यक्त करते हैं। तो अगर हम इस प्रकार से देखें तो चाहे कैपिटल वी लिखा हो या वेक्टर वी, दोनों ही सदिश को व्यक्त करते हैं। किसी सदिश के परिमाण को प्रायः हम उसका परम मान कहते हैं। ध्यान देना है कि कोई सदिश होगा तो उसका जो परिमाण होगा उसे हम परम मान कहते हैं और उसे मॉड ऑफ वी अथवा वी द्वारा व्यक्त करते हैं। तो इसको ध्यान देना है कि किसी भी सदिश, अब ये वेक्टर वी के लिए कह रहा है या जो हमारा सदिश वी है उसके लिए कह रहा है कि कोई भी अगर हमारा वेक्टर है तो उसका अगर परिमाण होगा, मैग्नीट्यूड होगा, तो उसको हम लोग मॉड ऑफ वी लिखेंगे। ये जो दो लाइनें खींची हैं इसको मॉड ऑफ बोलते हैं। मॉड ऑफ वी या परम मान जिसको हिंदी में कह रहा है, तो उस तरह व्यक्त करेंगे या फिर बिना वेक्टर लगाए हुए व्यक्त करेंगे। बिना वेक्टर लगाए जब व्यक्त करेंगे तो ये माना जाएगा कि केवल संख्या है यानी परिमाण है, दिशा नहीं है। इस प्रकार एक सदिश को हम मोटे अक्षर यथा जैसे कि ए या, या फिर small A P Q R X Y से व्यक्त करते हैं, मतलब छपाई में बड़े थोड़ा बड़ा मोटा लिखेंगे, जबकि इसके परिमाणों को क्रमशः हम A A P Q R X Y द्वारा व्यक्त करेंगे। अगर मोटा लिखा हो या कैपिटल में लिखा हो तो हम उसको मान लेंगे कि ये हमारा सदिश राशि है, और अगर उसका स्मॉल में लिखा हो तो मान लेंगे कि ये परिमाण है। परिमाण है मतलब केवल संख्या है उसी, जैसे ए सदिश है लेकिन स्मॉल ए ये जो पतले अक्षर में लिखा है ये केवल परिमाण है यानी मैग्नीट्यूड केवल है। तो इन बातों को हमें ध्यान देना है। अब यहाँ पर देखिए त्रिभुज का नियम मतलब ट्रायंगल ऑफ एडिशन या समांतर चतुर्भुज का नियम पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन, ये नियम दोनों लागू होंगे, जिसको हम गलती से रेक्टेंगल बोल गए थे। तो पैरेललोग्राम मतलब समांतर चतुर्भुज, पैरेलल है ना सारी भुजाएँ, तो समांतर चतुर्भुज का नियम या त्रिभुज के नियम को यूज करेंगे वेक्टर को जोड़ने या घटाने में। अब अगला हमारा आ जाता है पोजीशन एंड डिस्प्लेसमेंट वेक्टर यानी स्थिति एवं विस्थापन वेक्टर। तो इसको देखते हैं।
स्थिति एवं विस्थापन सदिश। तो कह रहा है कि किसी समतल में गतिमान वस्तु की स्थिति व्यक्त करने के लिए हम सुविधा अनुसार किसी बिंदु ओ को मूल बिंदु के रूप में चुनते हैं। तो किसी भी अगर समतल में किसी वस्तु की स्थिति बताना हो तो एक मूल बिंदु चुन लेते हैं, उसको ओ मानते हैं। अब कह रहा है कल्पना कीजिए कि दो भिन्न भिन्न समयों टी और टी डैश पर वस्तु की स्थिति क्रमशः पी और पी डैश है, जैसा कि चित्र चार दशमलव ए में दिखाया गया है। तो इस चित्र को देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए चित्र में <clears throat> ये यहाँ पर ओ बिंदु मान लिया है। अब यहीं से सारी चीजों की स्थिति बताएगा। तो जैसे P और P डैश बिंदु है, तो हम अगर इसकी स्थिति बताएंगे तो O से OP हो जाएगा और OP डैश हो जाएगा। तो OP और OP डैश के बीच ये जो है, जो सदिश है, इसकी व्याख्या करने के लिए हम इसमें से इसको घटाएंगे सदिश के हिसाब से, ऐसे नहीं सिंपल। तो ये हमारी P से P डैश के बीच की दूरी आ जाएगी। तो इसको हम लोग समझते हैं। तो वही कह रहा है कि हम P को O से एक सरल रेखा से जोड़ देते हैं। अब देखिए ये P से O को, P से O को एक सरल रेखा से जोड़ दिया, जो ये वेक्टर हो जाएगा। इस प्रकार OP समय T पर वस्तु की स्थिति सदिश होगी। तो ये जो OP है, ये OP हमारा T समय पर वस्तु का स्थित सदिश हो जाएगा, पोजीशन वेक्टर हो जाएगा। स्थित सदिश यानी पोजीशन वेक्टर। इस रेखा के सिरे पर एक तीर का निशान लगा देते हैं, इसे किसी चिन्ह मान लीजिए आर से निरूपित करते हैं। तो इस रेखा के सिरे पर एक तीर का निशान लगा देते हैं। इस रेखा के सिर पर एक ये तीर का जो निशान लगा दिया इस तरह, अब इसको आर कह दिया कि हम इसको आर कहेंगे। अब OP बराबर आर हो जाएगा। जाहिर सी बात है कि इसी OP को ही हमने आर कहा है, इस पर तीर लगा दिया तो एक सदिश हो गया, जैसा हमने पढ़ा है। इसी प्रकार बिंदु P, इसी प्रकार बिंदु P डैश को एक दूसरे स्थित सदिश OP डैश यानी R डैश से निरूपित करते हैं। अब दूसरे देखिए OP डैश है, OP डैश इसको R डैश से निरूपित करते हैं।
आर डैश से निरूपित करते हैं। अब इसको आगे देखते हैं। सदिश आर की लंबाई उसके परिमाण को निरूपित करती है तथा अब देखिए जो सदिश आर है, ये आर, इसमें वेक्टर नहीं लगा है, तो वेक्टर नहीं लगा है तो हमने बताया था कि जिसमें वेक्टर नहीं लगा होगा तो वो परिमाण सिर्फ मैग्नीट्यूड यानी संख्या को बताएगी। जैसे 10 मीटर का है तो 10 जो संख्या है वो परिमाण होगा, वही आर होगा। तो सदिश आर की लंबाई उसके परिमाण को निरूपित करती है तथा सदिश की दिशा वह होगी जिसके अनुदिश पी बिंदु ओ से देखने पर स्थित होगा, और दिशा वो होगी जो कह रहा है कि तथा सदिश की दिशा वह होगी जिसके अनुदिश पी, जिसके अनुदिश ये पी है, बिंदु ओ से देखने पर स्थित होगा। ओ से जब पी की ओर हम देखेंगे तो ये जो दिशा होगी वही इस आर की दिशा हो जाएगी। ये कहने का मतलब है। यदि वस्तु P से चलकर P डैश तक पहुंच जाती है तो सदिश P P डैश जिसकी पुच्छ P पर तथा शीर्ष P डैश पर है, तो ये P P डैश जिसकी पूंछ देखिए यहाँ पर है, क्योंकि इन दोनों को व्यक्त करने के लिए हमने यहाँ पर तीर लगा दिया और इसके लिए यहाँ पर आर डैश का, तो ये यहाँ पर पूंछ है, यहाँ पर इसका सिर होगा यानी तीर इधर होगी। तो वही कह रहा है कि यदि वस्तु P से चलकर P डैश तक पहुंच जाती है, यानी P से P डैश तक पहुंच गई, तो सदिश P P डैश यानी P P डैश जिसकी पुच्छ P पर है, ये P पर पूंछ है, शीर्ष P डैश तक पहुंच जाती है, ये P डैश पर इसका सिर है, देखिए तीर लगा है। तो सदिश P P डैश, ये P P डैश एक सदिश है जिसकी सदिश इसलिए कह रहे हैं क्योंकि दिशा है इसमें ली जाएगी, जिसकी पुच्छ P पर तथा शीर्ष P डैश पर है, ये सदिश हो जाएगा। बिंदु P समय T से P डैश समय T डैश तक गति के संगत विस्थापन सदिश कहलाता है। तो ये P P डैश जो है, यहाँ पर समय T हमने बोला था और P डैश पर समय T डैश बोला था, तो T से T डैश समय तक जब तक ये वस्तु चली तो यहाँ पर P से P डैश पर जो विस्थापन हुआ, तो पहले यहाँ स्थित थी, अब यहाँ आ गई तो विस्थापन हुआ, इसलिए इसको विस्थापन सदिश कहेंगे। तो ये हमारा विस्थापन सदिश अंग्रेजी में डिस्प्लेसमेंट वेक्टर हो जाएगा।
अब देखिए इसमें एक चित्र ये भी बनाया गया है, स्थित तथा विस्थापन सदिश बी विस्थापन सदिश पी क्यू तथा गति के भिन्न भिन्न मार्ग। अब इसमें जो है इस वाले चित्र में नीचे देखिए वर्णन किया गया है, तो इसको भी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ यह बात महत्वपूर्ण है कि विस्थापन सदिश को एक सरल रेखा से व्यक्त करते हैं जो वस्तु की अंतिम स्थिति को उसकी प्रारंभिक स्थिति से जोड़ती है तथा यह उस वास्तविक पथ पर निर्भर नहीं करता है जो वस्तु द्वारा बिंदुओं के मध्य चला जाता है। तो इसको ध्यान देना है कि जो हमारा विस्थापन सदिश हो गया ये पहले से अंतिम बिंदु को जोड़ देता है सीधा, और यह नहीं मतलब है कि वस्तु कहाँ कहाँ से चल करके उस बिंदु तक पहुंची है। देखिए वस्तु एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, यहाँ से चल के यहाँ तक पहुंची या कहीं से भी पहुंची, लेकिन यहाँ से यहाँ तक की हम बात कर रहे हैं तो ये नहीं महत्वपूर्ण है कि ये वस्तु कहाँ से चल करके पी से पी डैश तक पहुंची, वही ये कहना चाह रहा है। उदाहरण के स्वरूप जैसा चित्र चार दशमलव वन बी में दिखाया गया है। आप चार दशमलव वन बी में देखिए, अगर ये पी बिंदु है, यहाँ से वस्तु ऐसे ऐसे चलती चलती यहाँ पर फिर पी में आ सकती है, क्योंकि ये पूरा बंद सर्किट जैसा है। तो इसको देखते हैं, जै-, उदाहरण स्वरूप जैसा कि चित्र चार दशमलव वन बी में दिखाया गया है, प्रारंभिक स्थिति पी तथा अंतिम स्थिति क्यू के मध्य विस्थापन सदिश पी क्यू, तो विस्थापन पी और ये बिंदु क्यू। अब देखिए वस्तु यहाँ से यहाँ से चलती हुई कहीं से भी जा सकती है या इस तरह भी चल सकती है, कहीं से भी जाए, लेकिन अगर हम पी क्यू की बात कर रहे हैं तो वही कह रहा है कि प्रारंभिक स्थिति पी और अंतिम स्थिति क्यू के मध्य विस्थापन सदिश पी क्यू, ये पी क्यू हो जाएगा विस्थापन सदिश यानी पोजीशन वेक्टर यहाँ से चली होगी, यहाँ पर खत्म होगा, इसलिए तीर इधर को लगाया गया है। तो प्रारंभिक स्थिति पी तथा अंतिम स्थिति क्यू के मध्य विस्थापन सदिश पी क्यू यद्यपि वही है, परंतु दोनों स्थितियों के बीच चली गई दूरियों जैसे P A B C Q, P A B C Q, ये इस तरह से चल के गई, P A B C Q तथा P B E F P, P B E F Q, P B E F Q. देखिए दो, एक पथ ये हो गया और एक पथ ये हो गया, तो कैसे गई वहां तक इससे नहीं मतलब रहेगा, अलग अलग हैं। इसी प्रकार मतलब अलग अलग है, लेकिन पी क्यू हमारा वही रहेगा, किस पथ से पहुंची है इस बात पर निर्भर नहीं करेगा। इसी प्रकार किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य विस्थापन सदिश का परिमाण या तो गतिमान वस्तु की पथ लंबाई से कम होता है या उसके बराबर होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य विस्थापन सदिश होता है। जैसे हमने पीछे वाले चैप्टर में पढ़ा था कि विस्थापन दूरी से या तो बराबर होगा या उससे कम होगा, तो इसी प्रकार विस्थापन सदिश चली गई दूरी से या तो कम होगा या उसके बराबर होगा। मान लीजिए इस तरह दूरी चली गई तो ये तो ज्यादा है लेकिन विस्थापन कम है, विस्थापन सदिश। और अगर ऐसे सीधे ही चली जाएगी तो ये विस्थापन सदिश और विस्थापन बराबर हो जाएंगे। तो वही कह रहा है कि किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य विस्थापन सदिश का परिमाण या तो गतिमान वस्तु की पथ लंबाई से कम होता है या उसके बराबर होता है। तो बराबर कब होगा? जब वस्तु सीधा P से Q तक ऐसे चली जाएगी तो यही विस्थापन सदिश होगा और यही विस्थापन तो बराबर हो जाएगा। और अगर ऐसे चलेगी या ऐसे चलेगी तो दूरी तो ज़्यादा हो गई लेकिन ये विस्थापन हमारा कम है, तो विस्थापन सदिश दूरी से कम होगा। तो या तो बराबर होता है या कम होता है। पिछले अध्याय में भी यह सरल रेखा के अनुदिश गतिमान वस्तु के लिए एक तथ्य को भलीभांति समझाया गया था। पिछले अध्याय में भी हमने विस्थापन के बारे में जब चर्चा की थी कि विस्थापन और दूरी में क्या अंतर है, तो वहां भी बताया गया था कि विस्थापन सबसे कम हो चली गई दूरी होती है, सबसे छोटा पथ होता है। तो छोटा होगा तो जाहिर बात है दूरी से कम होगा। अब उसी छोटे पथ में ही वस्तु चल जाए तो दूरी विस्थापन बराबर हो जाएंगे। तो विस्थापन या तो दूरी से कम होगा या उसके बराबर होगा। तो आज का लेक्चर बस यहीं तक। अब आगे हम लोग सदिशों सदिशों की समता इसके बारे में अध्ययन अगले लेक्चर में करेंगे।